Welcome to exam Tak. आज है 10 फरवरी और 10 फरवरी के साथ साथ हम लोग पिछले कुछ दिनों के भी इम्पोर्टेंट जो Current Affairs है वो भी साथ में करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहला जो क्वेश्चन है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हाल ही में कौन सी ऐसी महिला बन चुकी है जो कि छः वर्ल्ड कप, छः क्रिकेट वर्ल्ड कप खेलने वाली पहली महिला क्रिकेटर बनी और ओवरऑल जो है तीसरी ही विश्व में तीसरी क्रिकेटर ही बनी है। तो आपको याद रखना है ये बन चुकी है मिताली राज, फर्स्ट वुमेन जिन्होंने छः वर्ल्ड कप क्रिकेट के खेल चुकी है। 2000 से शुरू हुई है और अभी 2022 वाला कहाँ पर चल रहा है? इन द न्यूजीलैंड। तो वहाँ तक पहुँच चुकी है, छः क्रिकेट वर्ल्ड कप खेलने वाली पहली महिला क्रिकेटर बनी है मिताली राज का आपको नाम याद रखना, भारत की कैप्टन भी रही है और अभी तक इनके नाम ही सबसे ज़्यादा इंटरनेशनल रन है अगर बात की जाए महिलाओं की कैटेगरी में। सो महिलाओं की सचिन तेंदुलकर इन्हें कह सकते हैं आप लोग, बहुत ही सक्सेसफुल क्रिकेटर रही है क्योंकि 2000 से 2022 तक जो है लगातार रहना कोई आसान बात नहीं है। यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे सचिन तेंदुलकर ने छः क्रिकेट वर्ल्ड कप खेल चुके हैं, साथ में पाकिस्तान के जावेद मियांदाद, इन दोनों ने जो है छः छः खेले हैं। इनके बाद छः क्रिकेट विश्व कप खेलने वाली तीसरी क्रिकेटर बनी है ओवरऑल और पहली महिला बन चुकी है। ये जो है 2002 में, 2005 में, 2009, 13, 17 और 2022 लगातार इन्होंने आईसीसी महिला क्रिकेट वर्ल्ड कप में हिस्सा लिया है। तो ये आपको थोड़ा सा याद रखना, Mithali Raj is correct option. किस देश के हैं तो कहने की बात ही नहीं है, भारत की ही है। आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप आयोजित करवाता है। 2022 का महिला क्रिकेट वर्ल्ड कप कहाँ पर आयोजित हो रहा है? तो ये हो रहा है न्यूजीलैंड में। तो 2023 का पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप कहाँ पर होगा? ये अपने देश इंडिया में होगा। और इसी साल 2022 के एंड में जो है टी ट्वेंटी विश्व कप होने वाला है, वो होगा ऑस्ट्रेलिया में। ठीक है, ये सारे के सारे आपको याद रखने हैं। साथ में अगर बात की जाए उसके बाद 2024 में क्रिकेट का वर्ल्ड कप होगा, sorry T twenty world cup होगा, वो कहाँ पर होगा? वो होगा वेस्ट इंडीज़ और यूएस में। साथ में 2025 की चैंपियंस ट्रॉफी, ये इंपॉर्टेंट है, फिर से चैंपियंस ट्रॉफी स्टार्ट हो रही है, ये पाकिस्तान में होने के जो है शेड्यूल है, तो ये आपको याद रखना 25 तक का। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस सशस्त्र बल का 6 मार्च को जो है तिरपनवां स्थापना दिवस मनाया गया है? वेरी इंपॉर्टेंट है। भारत में अभी जो है कितने सशस्त्र बल हैं? तो छः हैं। छः कौन से हैं? चार तो आपके सामने ऑप्शन में दिख रहे होंगे, सीआरपीएफ, सीआईएसएफ, आईटीबीपी, बीएसएफ, साथ में SSB को ले लो और दिल्ली पुलिस को भी ले लो, ये छः हैं। आप सोचेंगे आर्मी एयरफोर्स वो नहीं है क्या? नहीं, वो जो है Defence मिनिस्ट्री के अंडर में काम करते हैं। ये छः के छः जो है होम मिनिस्ट्री के अंडर में काम करते हैं और इनका जो है आ, मकसद जो है इनका सबका अलग अलग है। जैसे सीआरपीएफ का अगर बात की जाए तो देश में आंतरिक सुरक्षा वगैरह की जिम्मेदारी के लिए अगर कहीं पे अटैक वगैरह होता है तो सीआरपीएफ की टीम आती है, नक्सलवादियों के लिए सीआरपीएफ की टीम जो है लड़ती है इन सब के लिए। साथ में बात की जाए सीआईएसएफ की तो जो आप देखते होंगे शॉपिंग मॉल्स पे बड़े बड़े एंड मेट्रो स्टेशन हो गया, एयरपोर्ट्स हो गया, एयरपोर्ट पे, तो वहाँ पर सीआईएसएफ वालों की ड्यूटी लगी रहती है। फिर अगर बात की आईटीबीपी की तो चाइना बॉर्डर पर ये रहते हैं आईटीबीपी के जवान, ठीक है, आपको याद रखना। जैसे हमारा चाइना के साथ है या फिर जो ये आ, पाकिस्तान के साथ है, तो इंडियन आर्मी रेगुलर बेसिस पे जो है पेट्रोलिंग नहीं करती है। पेट्रोलिंग करने का काम जो है आईटीबीपी का है या फिर पाकिस्तान और बांग्लादेश के साथ जो है बीएसएफ का है। इसी तरह से SSB क्या करती है तो ये नेपाल और भूटान के बॉर्डर पर जो है पेट्रोलिंग करती है, वहाँ की सुरक्षा करती है। दिल्ली पुलिस दिल्ली के लिए है लेकिन ये सेंटर के अंडर में है। तो ये छः का नाम आपको याद होने चाहिए, इन छः के बारे में बेसिक डिटेल याद होनी चाहिए, फुल फॉर्म वगैरह सब कुछ याद होनी चाहिए। जैसे अगर बात की जाए सीआरपीएफ की तो 1939 में इसकी स्थापना होती है, आपको याद रखना है। इन सभी के हेडक्वार्टर्स कहाँ हैं तो कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, सबके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे न्यू दिल्ली में। सीआईएसएफ की 68 में स्थापना होती है, 69 के एक्ट के दौरान। एंड आपको याद रखना आईटीबीपी की 62 में ही हो गई थी इंडो चाइना वॉर के बाद। बीएसएफ की 65 में हुई है, SSB की 71 या 72 में हुई थी I think, है ना। और दिल्ली पुलिस की भी अभी स्थापना दिवस रिसेंट में हमने देखा था, दिल्ली पुलिस का स्थापना दिवस मनाया गया। राकेश अस्थाना जो है इसके महानिदेशक हैं। वैसे ये सभी मैंने EXAM TAK की वेबसाइट पर डाल रखे हैं, वहाँ से आप लोग जाकर पढ़ सकते हैं। अब बात करते हैं 6 मार्च को इसका तिरपनवा स्थापना दिवस मनाया गया, किसका? सीआईएसएफ का, यानी कि सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स। इसका उद्देश्य भी यही है, जो सरकारी ढांचा है या जो भी है उनकी सुरक्षा करना। तो सीआईएसएफ का मतलब ये है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात की जाए नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर मेट्रो का उद्घाटन किया है, तो अभी पुणे मेट्रो का उद्घाटन नरेंद्र मोदी जी ने किया है, आपको याद रखना है। साथ में उन्होंने पुणे में छत्रपति शिवाजी महाराज की स्टैच्यू भी जो है पुणे नगर निगम के परिसर में उन्होंने जो है इसका भी उद्घाटन किया है, तो ये भी याद रखना। छत्रपति शिवाजी महाराज की जो है स्टैच्यू कहाँ पर, पुणे में अभी प्रधानमंत्री जी ने उद्घाटन किया है। और पुणे मेट्रो की रिसेंट में शुरुआत की है। यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे ग्यारह हज़ार करोड़ की पूरी ये प्रोजेक्ट है, तैंतीस किलोमीटर लंबा है, तीस स्टेशन इस दौरान होंगे, यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे। और पुणे मेट्रो देश की पहली मेट्रो परियोजना जिसमें एल्यूमिनियम बॉडी कोच लगे हुए हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, हाल ही में टाटा आईपीएल 2022 का ऑफिशियल पार्टनर किसे नियुक्त किया गया है? अच्छा, फिर क्वेश्चन बनेगा आपके सामने कि आईपीएल 2022 का जो है टाइटल स्पॉन्सर कौन है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। टाइटल स्पॉन्सर पहले हुआ करता था वीवो काफ़ी सालों से, अब वीवो के बाद टाटा ने हाथ में लिया, यानी कि टाटा आईपीएल कहाँ जाएगा दो साल के लिए। लेकिन आईपीएल तो ये तो फिक्स हो गया कि टाटा आईपीएल, इसके तहत भी बहुत सारे होते हैं ऑफिशियल पार्टनर, स्पॉन्सर वगैरह। तो ऑफिशियल पार्टनर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑफिशियल पार्टनर जो इस बार बनाए वो बनाए रूपे, आपको याद रखना, ठीक है। रूपे क्या है, ये अगर बात की NPCI national payment corporation of India का ही एक प्रोडक्ट है, आप सभी को पता होगा। डेबिट कार्ड वगैरह जो है रुपे के होते हैं। और काफ़ी सारे इंटरनेशनल इंडिया के अलावा भी, जैसे यूएई हो गया, भूटान वगैरह, यहाँ पर रुपे कार्ड भी एक्सेप्ट किए जाते हैं। तो ये आपको याद रखना, एनपीसीआई 2008 में इसकी स्थापना की जाती है, आरबीआई के अंडर में काम करता है और रुपे को जो है ऑफिशियल पार्टनर नियुक्त किया गया है। इस बार आईपीएल जो है टाटा आईपीएल कहाँ जाएगा, दस टीमें हिस्सा लेगी, दो नई टीमें, एक तो लखनऊ की होगी लखनऊ सुपर जायंट्स एंड दूसरी होगी गुजरात टाइटंस, ये दो नई टीम होगी। नेक्स्ट यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे इस फोटो में रूपे ऑफिशियल पार्टनर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, हाल ही में जो है किस देश के पूर्व विकेट कीपर बल्लेबाज रॉडनी विलियम मार्श, शॉर्ट में याद रख सकते हैं रॉडनी मार्श जो है इनकी डेथ हो गई है, ऑस्ट्रेलिया के थे, ये आपको याद रखना। ऑस्ट्रेलिया के दो क्रिकेटर्स के रिसेंट में डेथ हो गई है, एक ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे शेन वॉर्न, ठीक है, शेन वॉर्न ही थे ना, शेन वॉर्न के बारे में मैंने आपको सात तारीख के वीडियो में I think बताया था, वो उनका नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये फिलहाल बुजुर्ग थे, ठीक है, ये सत्तर के दशक में खेलते थे, तो ये थोड़ा सा बस ऐसे याद रखना है कि रॉडनी मार्श किस देश के, ऑस्ट्रेलिया के हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। देखिए फ्रेंड्स, मेरी आवाज़ आपको सही नहीं लग रही होगी, बट ठीक है, कोई बात नहीं, मैनेज कर लो। वीडियो मैं दो दिन बाद ले पाया हूँ, कोशिश जल्दी से जल्दी है मेरी कि रेगुलर वापस ट्रैक पर आने की, छः बजे आपके लिए वीडियो अपलोड करने की, तो वो बहुत जल्दी हो जाएगा, टेंशन लेने की बात नहीं है। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो है ये कब मनाया गया है? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस सबको पता है आठ मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। जो इंपॉर्टेंट डे होते हैं उनका जो है सिर्फ तारीख नहीं पूछते, उनका थीम भी पूछ लेते हैं कई सारे एग्जाम्स में, और स्पेशली SSC वगैरह एग्जाम्स में तो, एंड बैंकिंग एग्जाम में। यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे 2022 में इसका थीम क्या था, एक स्थायी कल के लिए आज लैंगिक समानता, ठीक है, तो जेंडर इक्वालिटी पर थीम थी इसकी, आपको याद रखना है। International women's day eighth March, साथ में तेरह फरवरी को आपको नहीं भूलना है, राष्ट्रीय महिला दिवस मनाते हैं, ठीक है, तो तेरह फरवरी राष्ट्रीय महिला दिवस। और इसकी अगर बात की जाए महिला दिवस की, तो इसका इतिहास वैसे काफ़ी पुराना है। ये वैसे अगर बात की जाए तो 1911 से ही सेलिब्रेट किया जा रहा है, बट हाँ यूएन द्वारा जो है 1975 के बाद जो है इसको ऑफिशियल रूप से सेलिब्रेट किया जाता है। तो यूएन का भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस परिवहन माध्यम के लिए कवच सुरक्षा तंत्र को लागू किया जाएगा? भारतीय रेलवे द्वारा स्वदेशी रूप से ये बनाया गया है। काफ़ी लंबे समय से इंडियन रेलवे इस पर काम कर रहा है और ये जो है सुरक्षा तंत्र है। अगर जैसे ये पटरी है ट्रेन की, ठीक है, थोड़ा सा आपने I think समाचार वगैरह में देखा होगा, वैसे समाचारों में ऐसी चीज़ें दिखाते भी कम है, लेकिन फिर भी ये एक ट्रेन है, ठीक है, और सामने से ये भी एक ट्रेन है, ये इस तरफ आ रही है और ये भी इस तरफ आ रही है। अब एक्चुअल में क्या होगा, कई बार इनमें एक्सीडेंट्स होते हैं और हमने 16-17 के दौरान देखे कि कई सारे ट्रेन एक्सीडेंट्स हुए हैं। हालांकि वो इस तरह के एक्सीडेंट्स नहीं थे, बट फिर भी एक्सीडेंट ज़रूर थे। तो एक्सीडेंट, ट्रेन एक्सीडेंट अगर सामने आ जाए तो कवच जो है ना, ये सिक्योरिटी सिस्टम जो है ना, ये ऑटोमेटिक एक्टिव हो जाएगा और ट्रेन को पहले ही रोक देगा। इसको भी यहीं पे रोक देगा, इसको भी यहीं पे रोक देगा और एक्सीडेंट से बचा देगा। ये एक बहुत ही बड़ा सिस्टम है इंडियन रेलवे का। ऐसा ही नहीं कि सामने आएगी तो ही रोकेगा, जब ये किसी ट्रेन फाटक से या किसी ऐसे स्थान से जाएगी तो ऑटोमेटिक हॉर्न भी ये कवच सिक्योरिटी तंत्र जो है इसका स्टार्ट कर देगा। साथ में अगर बात की जाए, जैसे लूप लाइन पे डाला जा रहा है ट्रेन को, तो ट्रेन की स्पीड ऑटोमेटिक ये कम कर देगा। मतलब बहुत सारे ऐसे जो है लोको पायलट के काम ये ऑटोमेटिक करेगा। और कवच सुरक्षा तंत्र को शुरुआती तौर पर 2000 किलोमीटर में जो है इसको विकसित किया जाएगा। आने वाले टाइम में लगभग पूरे देश के हर रेल नेटवर्क में जो है कवच सिक्योरिटी सिस्टम जो है इसको इम्प्लीमेंट कर दिया जाएगा। काफ़ी अच्छा सिस्टम है। हमारे रेल मंत्री साहब अश्विनी वैष्णव और रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष दोनों आमने सामने वाले ट्रेनों में बैठकर इसका परीक्षण किया है, तो काफ़ी अच्छी बात है। और ये कवच सुरक्षा तंत्र आपको याद रखना है, ये भारतीय रेलवे से जुड़ा हुआ है। परीक्षण के दौरान दोनों लोकोमोटिव एक दूसरे के सामने आए और 380 मीटर पहले ही जो है दोनों ट्रेनें ऑटोमेटिक रुक गई। अभी रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? तो वी के त्रिपाठी, आपको याद रखना है, ये रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। हाल ही में डिजिटल इकोसिस्टम को बढ़ावा देने के लिए भारती एयरटेल ने किसके साथ समझौता किया है? तो एक्सिस Bank के साथ समझौता किया है। अब इसके तहत ये दोनों क्या करेंगे, इन दोनों के जॉइंट कस्टमर है, एक्सिस Bank के भी है, एयरटेल के भी है, ठीक है। तो एक्चुअल में ये एक इस तरह से क्रेडिट कार्ड लॉन्च कर रहे हैं जिसमें एयरटेल के कस्टमर्स को एक्सिस Bank के काफ़ी सारे लाभ मिलेंगे। तो एक्सिस Bank के कस्टमर्स को एयरटेल के जो है काफ़ी सारे लाभ मिलेंगे, इसमें डिस्काउंट्स वगैरह बहुत कुछ होंगे। इन सब में आपको नहीं जाना, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यही याद रखना कि भारती एयरटेल ने किसके साथ मिलकर जो है को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया, तो ये एक्सिस Bank के साथ लॉन्च किया है।
यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे इन दोनों के बारे में कुछ बेसिक डिटेल है। एक्सिस Bank के सीईओ कौन है? तो ये अमिताभ चौधरी हैं, आपको याद रखना अमिताभ चौधरी एक्सिस Bank के। मुंबई में इसका हेडक्वार्टर्स मिलेगा। 1993 में अहमदाबाद में इसकी स्थापना होती है। और भारती एयरटेल की बात की जाए तो गोपाल विट्टल इसके अभी सीईओ हैं। सुनील भारती मित्तल इसके जो है मतलब फाउंडर है। और 1995 में एयरटेल की स्थापना होती है। दोनों के बारे में आपको याद रखना है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। हाल ही में जो है स्लीनेक्स का नौवां संस्करण किस देश के साथ आयोजित हुआ है? तो ये आयोजित हुआ है सिंगा सॉरी भारत और श्रीलंका के बीच में। इस एक्सरसाइज का मतलब भी यही है, श्रीलंका इंडिया एक्सरसाइज। ओके, तो ये आपको याद रखना है बिल्कुल, श्रीलंका इंडिया एक्सरसाइज और श्रीलंका जो है भारत और श्रीलंका के साथ में ये आयोजित हुआ है। इसका नाइन्थ एडिशन था ये। युद्धाभ्यास से संबंधित आपको काफ़ी सारे पॉइंट्स याद रखने हैं। जैसे एक होता है सिटमैक्स, ठीक है, सिंगापुर इंडिया थाईलैंड के बीच में, तीन देशों के बीच में होता है। एक होता है सिम्बेक्स, ठीक है, SIMBEX Singapore India maritime bilateral exercise, ठीक है, इस तरह से आपको याद रखना। एक ऑस इंडेक्स होता है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया इंडिया। एक होता है जी मैक्स जापान इंडिया। इस तरह के जो है आपको याद रखना है सारे के सारे। वैसे युद्धाभ्यास पे मैं अलग से वीडियो लाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो दो से तीन दिन रुक जाइए आप लोग, वीडियो आ जाएगी, ठीक है, टू पॉइंट जीरो पर आ जाएगी वापस से। अगर बात की जाए इसकी ये कहाँ पर आयोजित हुआ है, तो भारत आपको पता होगा, ये है श्रीलंका, ठीक है, जाहिर सी बात है भारत के जस्ट नीचे। ये जो भारत के इसके ईस्टर्न कोस्ट पर, यहाँ पर जो विशाखापट्टनम है, दो फेसेस में हुआ है। पहला तो हुआ है समुद्र के तट पर विशाखापट्टनम में और दूसरा हुआ है यहीं पे आसपास में बंगाल की खाड़ी पे। तो ये आपको याद रखना, सात से 10 March TAK हुआ है और स्लिनेक्स आपको याद रखना है। ये एक्सरसाइज जो है ये यहाँ पर आयोजित हुई रिसेंट में। नेक्स्ट अब है आप लोगों के लिए क्वेश्चन कि किस राज्य ने ऊंट संरक्षण नीति घोषित कर दी है। और बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल सा। सात March का वीडियो देखा तो आपको पता चल जाएगा। आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। आज का वीडियो छोटा रखने की कोशिश की है क्योंकि मैं वीडियो में ज़्यादा बोल पाने की कंडीशन में नहीं हूँ। जय हिंद, जय भारत।